हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बेक टू अवर चैनल फ्रेंड्स, आजे आपनों जे विशय शे त्यावनारी गुजरात सिविल जिदनी मुख्य परिक्षा माटे बाउज इम्पोर्टन्ट विशय शे अने आजे हूँ आप सबुमाटे लैने आवे उछू Most Important Subject Specific Relief Act 1963 जेने आपने गुजराती माँ यथा निर्दिष्ट दाद अधिनियम 1963 पन कहता होई है अने शोट माँ आ काईदा ने आपने SR Act तरीके पन ओड़क हिये छिए तो फ्रेंड्स आ काईदा मां बाउज अगत्यानों एवो क्विश्चन आजे हूँ लैने आवे उछू जे छे Cancellation of Instruments तो फ्रेंड्स आवनारी गुजरात सिविल्दिद्धी मुख्य परिक्षा माटे आ टॉपिक अने आ प्रश्ण बहुज इंपोर्टन छे खासकरी ने खतों ने Cancellation कई रीदे गरी शकाए Cancellation of Instruments ते घणी वार क्विश्चन पूछायलो चे गाओ और पूछा तो होए छे तो फ्रेंड्स आजे आपने समझवानाचे खासकरी ने Cancellation of Instruments question पूछायलो तो तेनों आंसर कई रीदे आपको ने सू लखवू अने सू एववाइड करू बाउज डिटेल माँ समझवानाचे चियत फ्रेंड्स अने खासकरी ने आ वीडियो ने end सुधी जो जेती आप स सवनी मन पसंद यूटूब चैनल रियल एजुकेशन कैच इतो फ्रेंड्स बिलकुल समय ने नहीं बगाड़िये जल्दी जल्दी स्टार्ट करी शू सव थी पहला जे लोको यह जू सुधिया वीडियो ने लाइक नती करें आपने जरूर थी लाइक करी जो चैनल पर जे टेलीग्राम, फेस्बुक, इंस्टाग्राम पर जोडा आमाते नी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स मा आपे ली चाहे तो प्लीज अत्यारेच चेक आउट करीने जोडाई जो जो अमारी साथ है ओके तो फ्रेंड्स अहीं यां कैंसलेशन आफ इंस्ट्रूमेंट मा स्पैस एसारेक्ट नाइटेन सिर्चततरी ना चेप्टर नमबर फाइव मा वाद करवामा आवी चे खास करेंग्रेच खतो ने रद करवानी कारिये आई कैंसलेशन आफ इंस्ट्रूमेंट दस्टावेज जो के खतो रद करवानी कारिये आफ़ा निरिस्टाद अधी नियम उगु अवा आद खत्तों ने के दसता वेजोंने बै रिते रद करी शकाए संपोण पणि रद्धी करणद ज्या अधालत इंस्ट्रूमेंट ने संपोणले रिते रद करवानों नेणय करें लिजू छै आनसिक रद्धी करनद चे पन को यहां instrument चहें, आँ डोक्ट्यॉमेंट चहें ने रद कही रिते करी शकाये, बैरी रिते करी शकाये, तो संपोण पने अधाला तेने पूरे पुरू रद करी दे, अने बिजु छें आंसिक रद्दीकरण, जे यहां instrument ना कोई एक भाग ने रद करवा माँ आवे, जे हवु जरूरी छे तोज इंस्ट्रूमेंट रद थाय तो फ्रेंड्स हवे जोई है अमुक जरूरी आतोने ध्यानमा लिधा पछी विहवार माटे पक्षकार नी विननती पर सिविल कोट द्वारा इंस्ट्रूमेंट ने रद करी शकाये छे दावो करो पड़े अदालत मा खास पक्षकार ने जे पन कोई पक्षकार ने आओ कोई विननती करे खाई suрепेंड कोई सांवाडा पक्षकार ना कब्चाम हो अन्ने डर होए तो ए ढ़ो करीशके सिविल दालत मा खाई पक्षकार द्वारा दाखल पर companies to इंस्ट्रूमेंट ने रद करवानों दावों जो नीचे नी जरूरियात माती कोईपण पूरी करवा मावे तो स्विकारवा मावे तो प्रेंट तहनी कहीं काई आवशक ताओ छहे जो ए आवशक्यताओ फुल थाए तो वो जो पच्छी दाओ स्विकारव माव से तेम द्वारा रद्दी करवानों दाओ करवा मावे लो होए तो इंस्ट्रूमेंट रद बातल घणासे यू होव जोई है बिजू जो पक्षकार द्वारा जेपन कहीं इंस्ट्रूमेंट विरुद रद करवानों दाओ दाखल करवा मावे होए तो ते रद करी शकाई तेवु ह यह पन बहुज इंपोर्टन छे जो ते इंस्ट्रुमेंट जहनी सामे रद कर्मानों दाओ दाखल कर्माम आवयो छे ते इंस्ट्रुमेंट दाखल कर्नार पक्षने नुक्षान पहुचानवानी संभावना धरावे छे तेवू हौँ जो यह इतले के जहने पन डर सताई रहो जहने एवू छे के आज इंस्ट्रुमेंट से मैं करी आपितू पन एना थी मने नुक्सान थवानी पूरे पूरी शक्यता छे यहूं केंक एलिमंट तैमा होगू जुए तोज इदाओ दाखल करी शका से जो इंस्ट्रुमेंट रद कर्वा माटे दाओ दाखल करनार पक्ष कारने इंस्ट्रुमेंटना पर्फोमंस ना कारने तैने हonos चो भी शक्यता च्हीं शंका शह क्या इंस्ट्रुमेंट ना कारने तो कोई वेक्ति नेगोशियेबल इंस्ट्रूमेंट एटले के येवू चेक आपी दिदो छे अने चेक नू जो पर्फोमंस थाए अने खोटी रीते राखवा माँच चेक नू पर्फोमंस थाए तो आ वेक्ति ने नुक्सान था येवू छे खोटी रीते तो फ्रेंड्स इंस्ट्रूमेंट होई शके कुई पन खत होई शके ते विचेने या जोगवाई छे त्यार बाद जहारे जे पक्षकार द्वारा इंस्ट्रूमेंट ने रद करवा माटे विनंदी करवा मावी होई ते पहला थी आ पक्षकान ने पूर्तु नुक्सान पहुचाडी चुक क्यों होई अथ्वाथ यूग कोई खत होई यूग इंस्ट्रुमेंट होई जे पक्षिकान ने अगाउथी नुक्षान पहुचाड़ी चु क्यों छे अने हजू वदू नुक्षान न थाए ते माटे ते सिविल कोट माद आवो करी शक्ष केस ना तमाम संजोगों ने ध्यान तो फ्रेंट्स कलम नंबर प्रकर नंबर पांच माँ खत रद करवा बाबतनी जोगवाई छे ने तेमापं कलम नंबर 51 आपने स्पस्ट पणे जनावे छे खत रद करवानों हुपकम क्यारे करी शकाई तो फ्रेंट्स अहिया अपने जनावी दिदू के जयरे कोई वेक्ति लेकित खत रद होय आतों रद करी शकां अने तेनी एवी वाजबी देश्यत होय æे शकर छे संधने लेक्त करे prol प्रमाने ठरावी शक्षाने ते खत सौपी देवानों अत्वातो अने तेने रद करवानों पण अदालत हुकम करी शक्ष कलम नंबर 31 मा आउस्पस्ट पणे जनावेलू छा साथे साथे कलम नंबर 31 मा आउस्ट पणे जनावे छा कि भारत रजिस्ट्रेशन अधिनिया 108 हेटर जो ते खत रजिस्टर करवामा आवियू छा मानी लोग ए खत रजिस्टर करायेलू छा तो एवा अधिकारी ने पण पोट पोताना हुकम नामानी एक नकल मुकल वी जोई त्यां पणे चोपडामा नोध थायू है ने त्यां आवा अधिकारी रद थाया आंदेनू हुकम नमू आवे थी ए चोपडामा तेनी खत नकल जेपण कही रद थायू छे तेवू नोधी ले शे ओके कलम नंबर एक तरस इंपोर्टन छे आ जोगवाई खास्त आवी जोई त्यार बात केवा खत अनसत हरद करी शकास है थो त्यार एवा किस सामा योगिया किस सामा अंसत हरद करी शकास है ने बाकी नो भाग M face आधालत ने योग ये लाग से तेने अंसत अपन रद करी शक्ए बाकी नो भाग बीजी जवाबदारी होई तो यह ना माटे राखी शक्षे ले 32 अंसत अपन रद करवा माटे नी चूगवाई से तेपन बहु जगत्य त्यार बात कलम 33 नी वाद करिये तो कोई खत रद करवा मावे अथवा त्यो रद होवा ना अथवा तै रद ठै शक्वाणा आधारे तेनो सपड़्ता प्रोक सामनों करवा मावे त्यारे ठैलो फायदो पाचो आपी देवा अथवा वर्तर फर्मावा वादा या फायदो पन पाचो आपपनी मावी WORT नी पण प्रतिवादी जो बिजा पक्षकार पासे तित्य खत हेटण नहीं फाइदो मेडवेव होई तो गौट प्रतिवादी ने फाइदो शक्के होई पक्षकार पासे तित्य पक्षकार पासे तित्य पक्षकार पासे तित्य फाइदो मेडवेव होई तो प्रतिवादी ने अथवा तेनी एस्टिट ने तेनी लाब थायो होई तो इतले अंशे पाछो अपी देवा प्रतिवादी ने फरमावी शक्षके यहों कहीं करी होई तो तेनों पाइदों जेपन कोई मिलेवों होई ते पाछों आपवा माटे अदालत हुकम करी शक्षे फर्मावी शक्षे यहां त्रोण कलम हो छे कलम नंबर 31 निवाद रद 11 थाई शक्षे बहुँज इंपोर्टन अंशत रद निवाद 32 माने देद्थेश मा भाइदों पाचों पावा निवाद आने व्याजबी वर्तर पना पावानी बात करवामा आवी चे हवे निशकर्स निवाद करू तो भारती अदालोतों द्वारा आजे एसार एक्ट चे स्पैसिफिक रिलीफ एक 1963 हेटर जे पन कहीं इंस्ट्रूमेंट नू रद्दी करण माटे मुखवा मावे छे अकलम हो यहनों मुख्य हे तू एक कोई पक्षकार ने आवा अदालतनों मुख्य हे तूछे आ कलम द्वारा अने कदाच इटलेज आकाइदानी कलम नंबर 13 कलम नंबर 13 मा अदालतने डिस्कृष्णरी सत्तापवा मावी छे विवेक बुद्धी नी मुनसफी सत्तापवा मावी छे जेती अदारत आवा नुक्षान के जा पहुंचेल अध्वा नुक्षान के जा पहुंचवानी संभवना होई दिवा पक्षकारों ने न्याय आप्वा माटे कारियर अथ होई छे तो फ्रेंड्स इस ओल अबाउट दी कैंसलेशन ओने आवडी जवो चोई तो फ्रेंड्स आज ना आए वीडियो मा आप सो इजीली समझी चु संपून के डिते थाई शके अंशत है एनूं कन्क्लिजन सुच है सु आवशक्यता होँचे खासकरी ने दाओ दाखल करवा माटे बद्धूज आपने डिटेल मां समझाना है ओपसो आप सो आप सो ने एक दम क्लियर थाई गोई से स्पैसेपिक रिली फैक्ट 1963 सेक्षन नं और क्यूंत दए लगए शक्ष्वों और सारा मांक्स मिल वी शक्षों तो फ्रेंड्स आज वीडियो मा आप लूह त्यदे जाण वान मडिव बेल न्वा वीडियो' लाओ तो प्रेंट्स एनो नौटिफिकेशन आप सवने जरूर दी सवती पहला मड़ी जाए तो प्रेंट्स आवाद नवा वीडियो साथे फरी थी बहुत जल्दी मड़ी शू तेहां सो दी जोता रहो अमारी चैनल रियल एजुकेशन कैजट खुब खुब धन्यवाद खुब खुब आपार